हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखे। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और बहुत ही स्पेशल हो सकती है। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपके बहुत काम आने वाली है। ऐसा नहीं है, आप ये मत सोचिएगा कि यार ये वाला पिल हमारे ऊपर सूट नहीं हो। आप सेकंड नंबर के पिल को चूज़ करिए। फर्स्ट आपने चूज़ करा है वो आपके ऊपर सूटेबल नहीं है तो आप सेकंड देख लीजिए। हो सकता है आपने मिसगाइड आप हो चुके हो और सेकंड वाला आपके लिए हो, तो प्लीज़ आप ध्यान से दोनों को ही चूज़ करें या दे सुने, चूज़ भले एक को करें लेकिन सुने दोनों को। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जल्दी से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें। अचानक इस सप्ताह आपको कौन सी खुशखबरी मिलेगी? दो नंबर दिखाई दे रहे हैं शीप में, first double three, second double six, दोनों में से कोई एक चूज़ कर लीजिए। देखते हैं क्या लिखा है इस सप्ताह में आपके लिए। फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है डबल थ्री, उनके लिए देख लेते हैं इस सप्ताह आपको कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है, क्या होने वाला है इस सप्ताह में। बड़ा ही अनुकूल समय है ये सात दिनों का। इस अच्छे समय का लाभ उठाने की कोशिश आपको करनी है। किसी महत्वपूर्ण कार्य पर पैसा लगाने की आप सोच रहे हैं तो परिस्थितियां आपके हित में हैं। आप चाहें तो पैसा लगा सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं, अच्छा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। किसी भी कार्य को करें थोड़ा सीरियस होकर के करें। घर की सुख सुविधाओं पर भी ध्यान दें। इतना ध्यान रखें किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद से कोई मामला आपका सुलझने वाला है। इसी के साथ पढ़ाई को लेकर भी आप काफ़ी सचेत रहने वाले हैं। बहुत अच्छा समय है। अगले सप्ताह आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। करियर से रिलेटेड काफ़ी अच्छा हिंट मिलने वाला है जो आपको बहुत मदद करेगा, हेल्प करेगा। यानी कि बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स रहना है आपको, रिलैक्स होकर के एंजॉय करना है प्रेजेंट को। एक चीज़ और बता दें दोस्तों आपको कि परिवार के लोगों के साथ संबंध आपके सुधरने वाले हैं। अपनी समस्याओं का हल तुरंत मिलने से तनाव भी आपका दूर होगा। योजनाएं आपकी सफल होगी। अपने आसपास की ऊर्जा में बदलाव करने की आपको कोशिश करनी चाहिए। मन को प्रसन्नता जिन कामों की वजह से मिल रही है उन पर ध्यान आपको बनाए रखना होगा। काम संबंधी प्राप्त हुई प्रगति की वजह से आर्थिक पक्ष मजबूत हो रहा है। आपके द्वारा किए गई बड़ी खरीदारी के कारण जीवन शैली में बदलाव भी आ सकता है। साथ में प्रगति की वजह से मानसिक आनंद भी प्राप्त होगा। खुद के द्वारा रखे गए लक्ष्य को ध्यान में रखकर आपको काम करना होगा।
योजना के बिना आगे बढ़ना आपके लिए तकलीफ का कारण बन सकता है। इस बात को ध्यान में रखें कि प्लानिंग के बिना कोई भी कार्य आपको नहीं करना है। पुरानी नकारात्मक बातों से छुटकारा पाने की कोशिश आपको करनी होगी। तनाव दूर करने के लिए किसी व्यक्ति से सहायता मिलेगी, उसे स्वीकार करें। बहुत अच्छा समय है अगले सप्ताह का। रिलेशनशिप में भी सुधार नज़र आ रहा है। पार्टनर की अपेक्षाओं को समझने की कोशिश करें। आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होने वाला है। जिन लोगों की वजह से जीवन में निराशा आई थी, उनसे अब आपकी दूरियां बनने वाली है। यानी कि अब जो समय है बड़ा ही अच्छा है। तो इन लोगों से जो नेगेटिविटी उत्पन्न करते हैं, अपने जी, आपके जीवन में निराशा उत्पन्न करते हैं, इनसे जितना हो सके दूरी बना करके रखें। अगले सात दिन आपके लिए बहुत बेस्ट होने वाले हैं। अभी का समय काम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए जीवन से जुड़ी अन्य बातों से अधिक आप काम को महत्व दें। भावनात्मक रूप से खुद को मजबूत बनाने के लिए आप कोशिश करें। लोगों के ऊपर बन रही निर्भरता की वजह से खुद के विचारों के अनुसार निर्णय ले पाना थोड़ा कठिन रहेगा। परिस्थिति आपके पक्ष में है, लेकिन अन्य लोगों की बातें सुनने की वजह से काम समय पर पूरा नहीं हो पाएगा। इतना ध्यान रखें, लोगों के द्वारा बोली गई बातों की वजह से मूड में उतार चढ़ाव हो सकता है। किन लोगों पर भरोसा करना और किन लोगों को नज़रअंदाज करना, ये ठीक से तय करने की कोशिश करें। अपनी तुलना अन्य लोगों के साथ ना करें। तनाव कुछ दिनों में दूर होंगे। पैसों से संबंधित लेन देन के कारण आत्मविश्वास बढ़ेगा, लेकिन अपनी क्षमता से अधिक रिस्क लेने की वजह से नुकसान भी होने की संभावनाएं हैं। तो ध्यान रखें, बड़ा ही खास समय है अगले सप्ताह का। काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ मिलने वाली है। करियर से रिलेटेड, पर्सनल लाइफ से रिलेटेड बहुत सारी गुड न्यूज़ आपकी लाइफ में आने वाली है अगले सप्ताह में। जो आपने अपने मन में सोच रखा है वो कार्य भी होने वाला है। जो काफ़ी दिनों से आप ट्राई कर रहे हैं, नहीं हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है, लेकिन इस सप्ताह उससे रिलेटेड हिंट आपको मिलने वाली है और वो कार्य आपका सक्सेस होने वाला है। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें, अपने लाइफ को एंजॉय करें, अपने प्रेजेंट को एंजॉय करें, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। कॉन्फिडेंस लेवल नहीं खोना, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आत्मविश्वास बनाए रखना हर कंडीशन में, हर सिचुएशन में आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो, आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए। आत्मविश्वास अगर आपका डगमगाया तो वहीं प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाएगी। तो थोड़ा सा इन चीज़ों को समझें, आत्मविश्वास रखें। जीवन में हर वो चीज़, हर वो घटनाएँ सब पहली बार होती हैं। धैर्य रखें, संयम रखें, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। थोड़ा सा सावधानी रखेंगे, सतर्कता रखेंगे और धैर्य रखेंगे तो ज़िंदगी आपको एकदम नॉर्मल लगने लगेगी। पॉजिटिव रहें। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है डबल सिक्स, उनके लिए देख लेते हैं इस सप्ताह आपको कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है।
आपकी बातों की वजह से लोगों की नाराज़गी बढ़ रही है। सबसे पहले तो किसी को बिना मांगे सलाह नहीं देनी, चाहे कुछ भी हो जाए, जब तक कोई पूछे नहीं तब तक जवाब नहीं देना है। जो आपका बड़बोलापन है, जो बहुत ज़्यादा बोलने की आदत है, इस वजह से कितनी बार आपने अपना मान सम्मान भी खोया है और अभी भी खो रहे हैं, फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो इन चीज़ों को थोड़ा समझे, परखे, जाने। किसी भी व्यक्ति के जीवन में दखलंदाजी तब तक नहीं देनी है जब तक कि वो खुद आपसे कुछ सलाह ना ले, आपसे कुछ पूछे ना, ठीक है। बिना सोचे बिना समझे किसी की पर्सनल लाइफ में हमें इंटरफेयर नहीं करना। काम की जगह भी बहुत ज़्यादा आप क्रोध कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आपका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, इससे आपको नुकसान भी हो रहा है। तो जब आपको पता है कि गुस्से की वजह से आपको नुकसान हो रहा है, काफ़ी लोग आपसे नाराज़ हो रहे हैं, घर का माहौल चेंज हो रहा है, नेगेटिविटी आ रही है आपके माइंड में, घर में नेगेटिविटी आ रही है, तो इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा चेंज करना होगा। जब मालूम है तो आपको बदलाव करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, है ना। आपके स्वभाव की वजह से पार्टनर भी दुखी ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। अपनी समस्याओं की चर्चा किसी से करते समय आप किस व्यक्ति की सलाह मान रहे हैं ये ज़रूर समझ लें। अनुभव के अनुसार ही लोगों से उनकी सलाह और मार्गदर्शन मांगे, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि दूसरों के प्रभाव में आकर आप खुद का नुकसान कर बैठेंगे। जीवन में हर वो चीज़ जो ना तो हमने कभी सुनी होगी ना कभी देखी होगी, हर कुछ ऐसी घटनाएँ घटित होती है जो पहली बार सभी के साथ होती है, ठीक है। तो उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना होगा, उसके लिए हमें थोड़ा संभल के रहना होगा, थोड़ा सचेत रहना होगा। हमें ये सोचना होगा कि आखिर ईश्वर ने हमें ये जीवन दिया है तो क्यों दिया, आखिर हमें ये जीवन मिला है तो इसके पीछे का तात्पर्य क्या है। सबसे पहले तो हमें पॉजिटिव रहना है, सभी के लिए अच्छा सोचना है। देखिए, जो दानी व्यक्ति होता है वो दान करके अमीर बनता है, लेकिन जो अमीर व्यक्ति होता है वो धन जोड़ करके गरीब बनता है, ठीक है। तो अब आपको देखना है क्या करना है, आपको दान करना है, बड़ा आदमी बनना है, या फिर अमीर बन करके पैसा जोड़ जोड़ के ताले में रखकर इकट्ठा कर करके, कोई गरीब बाहर भूखा मर रहा है लेकिन आपकी तिजोरी में पैसा भरा हुआ है, आप उसको ढंग से रोटी नहीं खिला सकते, कपड़ा नहीं पिला सकते, चप्पल नहीं पहना सकते, तो आपका धन व्यर्थ है। आगे जाके वो धन आपके पास टिकने वाला नहीं है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें। अगले सप्ताह बहुत बड़ी सीख आपको मिलने वाली है। अगले सात दिनों में बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आप शेयर करेंगे, आपको सरप्राइज़ मिलेगा। हो सकता है आपकी आंखें खुल जाए, कुछ चीज़ों पे से पर्दाफाश हो, कुछ बातों का राज खुल जाए, कुछ चीज़ें हैं जो क्लियर आपको दिखाई देने लगेगी। कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंजेस आने वाला है, परिवर्तन आने वाला है।
जो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट साबित होगा और ज़रूरी भी है। ये चीज़ें जब तक नहीं होगी तब तक समझ में नहीं आएगी। ये चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें नहीं होगी तो हम लाइफ में कैसे हमें स्ट्रगल करना है, कैसे हमें मोटिवेट होना है, ये चीज़ें हम नहीं समझ पाएंगे। ठीक है, अच्छाइयाँ बुराइयाँ सब ज़रूरी है जीवन में। परिस्थितियाँ एक जैसी नहीं रहती, चाहे दुख हो या सुख। दुख भी स्थायी नहीं रहता तो सुख भी स्थायी नहीं रहता। दोनों आने जाने वाले पल हैं, लेकिन वहाँ परीक्षा होती हमारे धैर्य की, हमारे संयम की, जो हमें नहीं आता। देखिए, धैर्य, संयम, आत्मविश्वास हमारे ऐसे साथी हैं जो कभी हमारा साथ नहीं छोड़ सकते, चाहे हमारे पास पैसा हो या ना हो। धैर्य अगर हमारे पास है, संयम हमारे पास है, आत्मविश्वास हमारे पास है, तो हमें कोई नहीं हरा सकता। इस ज़िंदगी की रेस में हम जीत जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो बहुत अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।